नमस्ते दोस्तों, आज हम kalakand बर्फ़ी बनाएँगे। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है। उसके लिए हमने आधा लीटर दूध ले लिया है। इसमें एक लीटर दूध लगेगा। इसमें थोड़ा सा पहले कढ़ाई में पानी डाल देना जिससे चिपके नहीं। अब दूध को अच्छे से पका लेना है। बढ़िया सा बॉयल आने तक पकाना है दूध को। अब दूध फाड़ने की तैयारी कर लेते हैं। उसके लिए एक कटोरी ले लिया है। अब आधा नींबू ले लिया है, इसका रस निकाल लेना है और विनेगर से भी फाड़ सकते हैं दूध। देखिए इस तरह से निकाल लेना है, अब पानी डाल देना है। देखिए दूध भी अच्छे से गर्म हो चुका है, बस इतना ही रखना है। अब इसमें नींबू वाला पानी डाल देना है और थोड़ी देर गैस को धीरे कर देना है और चलाते ही रहना है, गैस को बंद नहीं करना है। धीमी आंच में इसको फाड़ लेना है, चलाते रहेंगे तो बहुत अच्छे से फट जाता है। देखिए फटने लगा है दूध। अगर नहीं फट रहा थोड़ा सा और नींबू डाल देना है। देखिए दूध फट चुका है, बढ़िया सा फट चुका है दूध। अब इसको छान लेना है, पानी अलग कर देना है। इस पानी से आटा भी गूँथ सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। देखिए बढ़िया सा निकल आया पनीर। इसका पानी निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, इसलिए हल्का सा ही दबा के निकाल देना है। अब इसको एक किनारे रख देना है। अब फिर वही कढ़ाई ले लेना है, थोड़ा सा नीचे पानी डाल देना है। आधा लीटर दूध फिर ले लिया है हमने, ये फुल क्रीम दूध है। अब इसको इंडक्शन या फिर गैस पर चढ़ा देना है और अच्छे से पका लेना है दूध को। देखिए बॉयल आ चुका है। अब अच्छे से चलाते हुए इसको पका लेना है, इसको गाढ़ा करना है। इसी समय सौ ग्राम चीनी डाल देना है। ज़्यादा चीनी नहीं डालना है क्योंकि ये मीठी ज़्यादा नहीं अच्छी लगती है, हल्की मीठी ही अच्छी लगती है। अब जिसमें जमाना उसमें थोड़ा सा घी लगा देना है और फैला देना है। अब इसी समय इसमें जो हमने निकाला है पनीर उसको डाल देना है। इस तरह से तोड़ के डाल देना है। देखिए कितना अच्छा पनीर बना है और बहुत मुलायम भी है। अब चलाते ही रहना है इसको, जिससे दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। और जो kalakand दाने वाला बनता है इसी तरह से बनता है। देखिए गाढ़ा होने लगा है। इसको लगातार चलाते ही रहना है। अच्छे से गाढ़ा होने तक इसको पका लेना है। देखिए कितना अच्छा दाना पड़ा है इसमें। देखिए गाढ़ा हो चुका है। अब इलायची दाना डाल देना है कूट के। थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ा हो गया इसलिए थोड़ा सा दूध और डाल दिया है हमने। अब थोड़ी देर और पका लेना है।
देखिए परफेक्ट हो चुका है। अब इसको उतार लिया है। अब इस तरह से दबाते हुए अच्छे से मैश कर देना है। अब इसको जमा देना है। अच्छे से जम जाती है थोड़ी देर में ये और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसको फ्रिज में नहीं रखना, ऐसे ही जम जाती है बाहर। ये दानेदार कलाकंद खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बनाने में बहुत ही आसान है। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। देखिए अच्छे से जम चुकी है। अब इसको निकाल लेना है। देखिए कितनी सुंदर लग रही है।